नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज की कथा होने वाली है राक्षसी ढूंढी की कथा। राजा पृथु के समय समय में ढूंढी नामक एक कुटिल राक्षसी थी। वह अबोध बालक को खा जाती थी। अनेक प्रकार के जप तप से उसने बहुत से देवताओं को प्रसन्न करके उसने वरदान प्राप्त किया था। और दोस्तों, उसे कोई भी देवता मानव अस्त्र शस्त्र नहीं मार सकेगा और ना ही उस पर सर्दी, गर्मी, वर्षा का कोई असर होगा। इस वरदान के बाद उसका अत्याचार बढ़ने लगा, क्योंकि उसको मारना असंभव था। लेकिन शिव के एक शाप के कारण बच्चों की शरारतों से वह मुक्त नहीं थी। और राजा पृथु ने ढूंढी के अत्याचारों से तंग आकर राज पुरोहित से उससे छुटकारा पाने का उपाय पूछा। पुरोहित ने कहा, यदि फाल्गुन मास की पूर्णिमा के दिन जब न अधिक सर्दी होगी और ना ही अधिक गर्मी होगी, सब बच्चे एक एक लकड़ी लेकर अपने घर से निकले और उसे एक जगह पर रखें और घास फूस रखकर जला दें तो राक्षसी मर जाएगी। पुरोहित की सलाह पर पालन किया गया और जब ढूंढी इतने सारे बच्चों को देखकर अग्नि के समीप आई तो उसने बच्चों ने एक समूह बनाकर नगाड़े बजाते हुए ढूंढी को घेरा और धूल और कीचड़ फेंकते हुए उसको शोरगुल करते हुए नगर के बाहर खदेड़ दिया। कहते हैं कि इसी परंपरा का पालन करते हुए आज भी होली पर बच्चे शोरगुल और गाना बजाते हैं। इसी प्रकार बहुत सी कथाएं प्रचलित हैं जो कि कही जाती हैं, सुनी जाती हैं। होली पर बहुत ही सुंदर कथा थी। आपको कैसी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक और कथा के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।